गाइस, आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं HDFC Millennia versus HDFC Regalia. हर एक चीज़ इतनी डिटेल के साथ समझाऊंगा कि इस वीडियो के अंत तक ना आप समझ पाएंगे कि आपको कौन से credit card के लिए जाना है। So just in case you are new then consider subscribing to the channel. हम शुरुआत करेंगे ज्वाइनिंग फीस के साथ। तो मिलेनिया की जो ज्वाइनिंग फीस रहती है वो रहती है हज़ार रुपये प्लस जीएसटी। वहीं रिगालिया की जो ज्वाइनिंग फीस रहती है वो रहती है पच्चीस सौ रुपये प्लस जीएसटी। अगर हम एनुअल फीस की बात करें तो एनुअली आपको जो पे करना पड़ता है मिलेनिया के लिए हज़ार रुपये प्लस जीएसटी, और वहीं अगर बात करें रिगालिया की तो यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये प्लस जीएसटी आपको पे करना पड़ता है। इसी के साथ ही अगर आपको जो फीस है वेव ऑफ करानी है तो आपको मिलेनिया केस में एक लाख रुपए एक साल में खर्चा करना पड़ता है, तब जाके एचडीएफसी आपका जो फीस है वो वेव ऑफ करता है। वहीं रिगालिया केस में जो है आपको तीन लाख रुपए एक साल में खर्चा करना पड़ता है, तब जाके आपकी जो फीस है वो वेव ऑफ हो जाती है। लेकिन मुझे पता कैसे चलेगा कि मैं इन दोनों credit cards के लिए एलिजिबल हूँ भी या नहीं, आइए जानते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो अगर हम बात करें मिलेनिया की तो यहाँ पे एलिजिबल होने के लिए आपको जो मिनिमम सैलरी चाहिए वो पैंतीस हजार रुपए एक महीने में चाहिए। अगर आप बिजनेस ओनर हैं या कुछ और काम करते हैं तो आपका आईटीआर एनुअली छह लाख रुपए तक का होना चाहिए। अगर हम बात करें एचडीएफसी के regalia credit card के लिए तो इसमें आपको जो मंथली सैलरी चाहिए वो एक लाख रुपए की चाहिए एंड साथ के साथ ही आईटीआर मिनिमम आपको बारह लाख का भरना पड़ता है, तब जाके आप इस दोनों credit card में एलिजिबल होते हैं। अब जानते हैं इन दोनों credit card से कुछ welcome benefits के बारे में। अगर हम बात करें HDFC मिलेनिया की तो यहाँ पे आपको हजार कैश पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं। अब एक कैश पॉइंट की जो वैल्यू है वो एक रुपए के बराबर रहती है, तो सीधी सी बात है आपके जो हजार रुपए आप ज्वाइनिंग फीस के तौर पे दे रहे हैं वो वापस से आ जाते हैं। इसका मतलब ये साफ हो गया कि ये जो credit card है आपको फ्री में मिल जाता है एक तरह से। लेकिन रिगालिया वो आपको फ्री में नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक तो आपको ज्वाइनिंग फीस जो है पच्चीस सौ रुपए देनी पड़ती है, लेकिन इसके बदले में एज अ welcome benefit आपको पच्चीस सौ रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। अब अगर आप इसको कैशबैक में कन्वर्ट करेंगे इन रिवॉर्ड पॉइंट्स को तो यहाँ पे जो वैल्यू निकल के आती है वो बारह सौ पचास रुपए की आती है। आप सोच रहे होंगे क्यों? क्योंकि जो regalia credit card है वो आपका reward points based credit card है, ना कि cashback based credit card. आपका जो millennia credit card है ये एक कैशबैक credit card है। इसी वजह से जिन लोगों को कैशबैक लेना ज्यादा पसंद है वहां पे ये credit card को प्रेफर किया जाता है ओवर रिगालिया। तो इसी वजह से अगर आप रिगालिया के रिवॉर्ड पॉइंट्स को कन्वर्ट करते हैं कैशबैक में पर्टिकुलरली तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है। सो अगर पर्टिकुलरली हम welcome benefits के तौर पे डिसाइड करें कि कौन सा कार्ड दूसरे कार्ड को आउट परफॉर्म कर रहा है, तो यहाँ पे क्लियरली आपका जो मिलेनिया कार्ड है वो रिगालिया को आउट परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे ज्वाइन होना बहुत आसान है, हजार रुपए की आपकी ज्वाइनिंग फीस है, एनुअल फीस भी हजार रुपए है, प्लस अगर आपको एनुअल फीस जो है वेव ऑफ करानी है उसके लिए आपको एक लाख रुपए तक का खर्चा करना है, जो कि बहुत बड़ी बात नहीं है। इसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो बहुत ही नॉर्मल है। तो एक तरह से देखा जाए तो welcome benefit में हमारा मिलेनिया आगे निकलता है। अब बात कर लेते हैं उनके कुछ welcome benefits and rewards की। तो देखिए हम शुरुआत करें अगर मिलेनिया कार्ड से तो यहाँ पे आपको वन परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है ऑन ऑल स्पेंड्स, एंड साथ के साथ ही बशर्त सिर्फ इतनी सी है कि हजार रुपए तक आप अवेल कर सकते हैं एक कैलेंडर मंथ में, यानी एक महीने में आपको हजार रुपए से ज्यादा का जो कैशबैक है वो नहीं दिया जाएगा इस पर्टिकुलर कैटेगरी में, यानी कि वन परसेंट की कैटेगरी में। अगली जो कैटेगरी आती है वो रहती है फाइव परसेंट कैशबैक आपको देखने को मिल जाता है on Amazon, Flipkart, Swiggy, Tata Cliq, Zomato, इतनी सारी बड़ी बड़ी साइट्स पे आपको फाइव परसेंट का फ्लैट कैशबैक देखने को मिल जाता है, लेकिन शर्त वही है कि हजार रुपए का आपको कैशबैक मैक्सिमम आप अवेल कर सकते हैं। अगली कैटेगरी आती है हमारी इनके खुद के पोर्टल की तरफ से, जिसका नाम है एच डी एफ सी का स्मार्ट बाय पोर्टल। यहाँ पे अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं I G P dot com की तरफ से तो आपको टेन परसेंट का कैशबैक दिया जाता है। इसके साथ ही आपको फाइव परसेंट का कैशबैक भी दिया जाता है अगर आप फ्लाइट बुक कराते हैं, होटल्स बुक कराते हैं, या फिर आप रेड बस की तरफ से कोई बुकिंग करते हैं या वाउचर्स वगैरह में शॉप करते हैं, तो यहाँ पे आपको फाइव परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है। प्लस वन परसेंट का कैशबैक आपको फ्लिपकार्ट पे देखने को मिल जाता है। अच्छा, अगर हम बात करें HDFC Regalia की तो यहाँ पे आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिलते हैं, ना कि कैशबैक। तो समझ लेते हैं इसका क्या सीन है। यहाँ पे हर एक खर्चे पे, हर डेढ़ सौ रुपए के खर्चे पे आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। लेकिन अगर आप इनके स्मार्ट बाय पोर्टल पे शॉपिंग करते हैं तो लेट्स से आप अगर I G P dot com के थ्रू कोई भी होटल बुक करते हैं या फिर अगर आप होटल बुक करते हैं मेक माई ट्रिप की तरफ से, तो यहाँ पे आपको जो है टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं, यानी कि हर डेढ़ सौ रुपए के स्पेंड पे आपको जो है चालीस रिवॉर्ड पॉइंट दे दिए जाते हैं। इसके साथ ही आपको जो है फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट दिए जाते हैं हर एक बुकिंग की तरफ, जो कि रहती है फ्लाइट्स पे, रेड बस पे, इमेजिन ट्रेजर्स पे, वाउचर्स पे। तो यहाँ पे आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट दिए जाते हैं, मतलब हर डेढ़ सौ रुपए के स्पेंड पे आपको जो है बीस रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। इसके साथ ही I R C T C और फ्लिपकार्ट की तरफ किया गया कोई भी खर्चा, उसमें आपको थ्री एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हर डेढ़ सौ रुपए खर्चे पे आपको बारह रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाएंगे। और साथ के साथ ही एक चीज और है कि आप एक दिन में मैक्सिमम जो रिवॉर्ड पॉइंट्स है वो दो हजार एक्यूमुलेट कर सकते हैं और एक महीने की बात करें तो चार हजार रिवॉर्ड पॉइंट्स की कैपिंग रहती है पर कैलेंडर मंथ। अगर हम बात करें ट्रैवल बेनिफिट्स की तो HDFC Millennia में आपको आठ डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस देखने को मिल जाता है, मतलब एक क्वार्टर में आप दो बार एक्सेस कर सकते हैं लाउंज को डोमेस्टिकली। एंड साथ के साथ ही अगर हम बात करें रिगेलिया की तो यहाँ पे आपको एक साल में बारह बार आप डोमेस्टिक लाउंज को एक्सेस कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप चार रिटेल ट्रांजेक्शन्स कर लेते हैं सक्सेसफुली और उसके बाद आपको जो है प्रायोरिटी पास के लिए अप्लाई करना पड़ता है, तब जाके आपको छह और इंटरनेशनल लाउंज का एक्सेस देखने को मिल जाता है, विच इज रियली ग्रेट. जो लोग बाहर बिजनेस करते हैं या ट्रैवल वगैरह फ्रीक्वेंट फ्लायर हैं तो उनके लिए ये चीज बहुत ज्यादा अमेजिंग हो जाती है। अगर हम बात करें माइलस्टोन बेनिफिट्स की तो शुरुआत हम HDFC Millennia से कर लेते हैं। यहाँ पे अगर आप एक साल में एक लाख रुपए तक का खर्चा करते हैं तो आपको हजार रुपए के गिफ्ट वाउचर्स दे दिए जाते हैं एच डी एफ सी बैंक की तरफ से। इसके साथ ही अगर हम बात करें रिगेलिया की तो यहाँ पे अगर आप पाँच लाख रुपए तक का खर्चा करते हैं तो आपको दस हजार रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। इसी के साथ ही अगर आप आठ लाख रुपए तक का खर्चा करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पांच हजार रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। तो टोटल अगर आपका खर्चा जो है वो आठ लाख का हो जाता है एक एनिवर्सरी ईयर में, यानी एक साल में, तो आप पंद्रह हजार रिवॉर्ड पॉइंट्स जो है कमा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं रिडीम ऑप्शन की कि भाई जो आपने कैशबैक या अपने पॉइंट्स को कमाया है वो आप रिडीम कैसे करेंगे। तो अगर हम बात करें मिलेनिया से तो यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ कैशबैक में ही सबसे अच्छा जो है रिटर्न ले सकते हैं इस credit card से, क्योंकि ये पर्टिकुलरली कैशबैक कार्ड है। अब बात कर लेते हैं regalia credit card की। यहाँ पे आपने जो पॉइंट्स को कमाया है वो आप फ्लाइट्स पे, होटल्स पे या फिर स्मार्ट बाय ऐप से कोई भी प्रोडक्ट मंगा सकते हैं और वहां से रिडीम आप करा सकते हैं। जस्ट रिमेंबर कि यहाँ पे आप 70% ही अपने पॉइंट से रिडीम करा सकते हैं, 30% जो है आपको अपने खुद के credit card से पे करना पड़ेगा। तो अगर हम बात करें फ्लाइट एंड होटल की, तो यहाँ पे आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैल्यू है 50 पैसे की देखने को मिल जाती है और एक कैलेंडर मंथ में आप 50,000 रिवॉर्ड पॉइंट्स को ही रिडीम करा सकते हैं अंडर दिस पर्टिकुलर कैटेगरी। अगर हम एयर माइल्स की बात करें तो आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट जो है 0.5 एयर माइल के बराबर देखने को मिल जाता है। एंड इसी के साथ ही लेट्स जस्ट से कि आप प्रोडक्ट्स में रिडीम कराना चाहते हैं, कोई भी प्रोडक्ट या वाउचर को खरीदना चाहते हैं, तो यहाँ पे एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैल्यू बैठेगी वो बैठेगी 35 पैसे के बराबर। इसी के साथ ही अगर आप अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को कन्वर्ट करना चाहते हैं कैशबैक में, तो यहाँ पे जो वैल्यू बैठती है वो बैठती है एक रिवॉर्ड पॉइंट की 20 पैसे के बराबर। एक बात और, आप 50,000 रिवॉर्ड पॉइंट्स को ही रिडीम करा सकते हैं एक कैलेंडर मंथ में, इससे ज्यादा आप रिडीम नहीं करा सकते कैशबैक में। तो आपके लिए कौन सा कार्ड बेहतर रहेगा? देखिए ये डिपेंड करता है आपके यूजेज पे कि आप बंदे किस तरह के हैं। अगर आपको कैशबैक चाहिए, आप इंडिया में घूमते हैं, अगर आपको डोमेस्टिक ट्रैवल करना पसंद है तो आप मिलेनिया की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इसे अप्लाई करना भी इजी है। आपकी सैलरी लेट्स से पचास हजार रुपए है तो आप आराम से इससे अवेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक ऐसे बंदे हैं जो बिजनेसमैन है, इंटरनेशनली आपको ट्रिप लगते हैं, आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाउंज को एक्सेस करना है, तो आप रेगालिया की तरफ जाएंगे, क्योंकि उसमें आपको लो फॉरेक्स चार्ज, इंटरनेशनल जो है लाउंज एक्सेस देखने को मिल जाता है एंड बहुत सारे बाकी के बेनिफिट्स भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि इंश्योरेंस कवर आपको 1 करोड़ रुपए तक का देखने को मिल जाता है उसमें, जो कि इसमें आपको मिलेनिया में नहीं देखने को मिलता। तो उसके अपने बेनिफिट्स है, इसी वजह से वो जो कार्ड है थोड़ा प्रीमियम सेगमेंट की कैटेगरी में आता है। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो है, जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वो मिलेनिया की तरफ जाएंगे। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपकी मदद हुई हो, आपको समझ में आया हो कि आपको किस credit card की तरफ जाना है। फ्रॉम फीस टू चार्जेस हर एक चीज इन डिटेल समझाने की कोशिश करी है मैंने। Just in case you are new है then please subscribe to the community. अगर आपका मन में कोई भी सवाल है तो आप उससे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूंगा। And I will see you next time. Bye guys.